नई जोस नई मंग और नई आशा के साथ मैं फिर से ब्लोग शुरू करी हूँ तो गाइस लोग अभी बज रहा होगा प्लग पाच तो नहीं बजा है तो हम जा रहे हैं गाइस लोग हैं अकेले जा रहे हैं जिन्दगी में फास्ट टाइम गाइस लोग ये राची अर गोडा टू लोड़ दागा ता आप देख सकते हैं गाइस अभी सुबह सुबह पाच लब कुछ अर्जंड काम आ गया इसी के लिए रिसको भी देख सकते हैं गाइस लोग है मेरा भाईया लगता है गाइस लोग देख सकते हैं तड़गोड स्ट्विशन मी छोड़के खीने हां से पाकी ले जाना है गाइस देख सकते हैं आप लोग खेत खलियान देख के स्किप मत कीजेगा वीडियो कहें कि आप लोग ये मत भूलिये कि जो राची और जारकंड है वो खेत खलियान ही के वज़े से ही फेमस है जहां पर अगर चावल रोटी नहीं आता तो वो गाउं घर क्या सेहर में भी नहीं पहुच पाई अभी अभी आपको देख सकते हैं अभी में ट्रेन में हूं है अभी इस नरकोपी को पार करें गाइज लोग और कुछ खाय पिये कुझे भी नहीं है अभी खाली ब्रास तापी निकले है गाइज में कि नहीं दोर सबस्क्रीक को पुगभी लोगा आता है अभी में सो जाइज में सेहर में दोगचाओ वोगपीता अभी को अभी पाल भी नहीं है 50 अभी में अभी जिये टु़िध लूच़ को पाल गाइस लोग हम ट्रेन में बाटके यही सोच रहे थे कि कब पहुचेंगे, कब नहीं पहुचेंगे, अकेले कैसा होगा, मेरा काम बन पाएगा कि नहीं बन पाएगा, कि कैसा होगा, किसमा साथ देगा, कि नहीं देगा, कि क्या होगा ऐसे-एसे इन लोगों को आप लोगो जरूर, लोहरदा का ट्रेन में जरूर देखे होंगे तो जो लाचार है उनका आप लोग जरूर help कीजे, मदद कीजे ताकि आप लोगों को दुआ जरूर मिले तो मैं scholarship के लिए मैं income, caste के लिए मैं मुख्या सबसे साइन करवाने के लिए मैं यहां पर फॉर्म भर रही हूँ आप लोग देख सकते हैं तो गाइस लोग मैं अपना गाओं मतलब जहां से यह सब काम करवाना है मैं वहां पहुच चुकि और हम लोग जा रहे हैं गाइस लोग अभी खेत अभी पानी है थोड़ा हैं तो वहां से फांद के गाईस लोग केतना मेहनत करना पड़ रहा यह पट्टी से ओपती सब हांद के कठीं परिस्तियों से जूच के गाईस लोग कैसे आगे बढ़के तो इसके लगा एक लाइट तो ज़रूर कीजेगा है ना तो यह देख सकते हैं इसे मैं फांदी है अब मैं जा रही हूँ अपने मंजिल पे जिसके लिए मैं राची से मैं आए थी घर घागरा है ना घागरा में आ गया है गाई तो यह है मेरा भाई है ना चाचा का बेटा तो आप लोग देख सकते हो गाई लोग खेत खेत अभी हम लोग जा रहे है शौट कट मार के है ना यह है घागरा जो घागरा के लोग होंगे उलो को मालूम होगा यहां तो आप लोग देख सकते हो गाई लोग है ना यह कहां का है आप लोग बताई अगर आप लोग जानते ह इतना कठिनाईयों का सामना जूच के अपना काम करवाने के लिए गाईज लोग हम राची से घागरा हैं वो भी अकेले बहुत बड़ी बात हो जाती है गाईज लोग वो भी अपना ये सब का काम करवाने वो भी अकेले जो करवाए हैं, उनलों को पता है, खुट से, और जो नहीं करवाए हैं, उनलों को इसका value नहीं मिलेगा, तो आप लोग देख सकते हैं, मेरा हालत पुरा गमभीर है, गमभीर से भी गमभीर है, यह है घागरा का टाना भगत college, अब हम लोग जा रहे हैं, मुख्या का गहर, ज तो आप लोग देख सकते हम लोग मुख्या का घर पौँच चुके है ना, तभी उनकी वाइफ आएगी सिंगनेचर करवान, आप लोग देख सकते हैं गाईज से पौँच गई है ना तो यहां पे मेरा कागज पत्तर वाला काम में सिगनेचर हो रहा है जी हाँ मेरा सिगनेचर हो रहा है मेरा काम एक ही दिन में हो गया गाईज लोग मेरा कड़ी मेहनत कड़ी धूप खेत खलियान से जो हम आए है गाईज लोग उतना दूर से जो गाईज लोग हम आए है मेरी आखों के नजर में गाइज लोग मुझे फल मिल रहा है, अतना कड़ी मैनत के बावजूद गाइज लोग मेरा एक ही दिन में काम हो गया गाइज लोग आप जितना मेहनत किजेगा फल का चिंता कभी मत किजेगा क्यों कि आप जितना मेहनत किजेगा आपको फल जरूर मिलेगी मुझे यकीन था मेरे में कि ये काम मैं जरूर करूंगे मैं अकेले जरूर की गाइस लो उतना खेत खलियान से भी आये तो भी धूप से बज़ के कड़ी मेहनत करके गाईदों यहां तक पहुचे है तो हाँ आप लोग देख सकते हो गाईदों सिन्निचर हो रहा है तो अब मैं पहुचगी हो यह है मेरा भाई का खूद का काफे है जो की घागरा में खुला हुआ है तो आप लोग देख सकते हो मैं अभी अपना भाई का काफे में मैं बैठी हूँ है तो आप लोग देख सकते हो गाईद लोग इसको मेरा ब्रो को ब्रो इसी को मुख्या बना आरे हैं गारीज़ोग देख सकते हो गारीज़ोगा है